आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौ Hindi CourseB की पाठ्यपुस्तक संचयन से पाठ Diye jal uthe, जिसके लेखक हैं मधुकर उपाध्याय जी। Diye jal uthe कहानी आज़ादी के लिए प्रयत्नशील भारत की महत्वपूर्ण घटना पर आधारित है, जब वल्लभ भाई पटेल के आह्वान पर पूरा भारत दांडी कूच के लिए तैयार था। इस कूच को असफल बनाने के उद्देश्य से अंग्रेज़ों ने वल्लभ भाई पटेल को तीन महीने के कारावास में डाल दिया। गांधी जी को वल्लभ भाई पटेल की इस तरह से हुई गिरफ्तारी अच्छी नहीं लगी। उन्होंने स्वयं इस यात्रा का नेतृत्व किया। यह यात्रा साबरमती से आरंभ हुई। गांधी जी बोरसद से होते हुए रास गए। वहां उन्होंने जनता का आह्वान किया। वहां से वह कनकापुरा पहुंचे। इस दांडी कूच का उद्देश्य था लोगों के अंदर आज़ादी के लिए जोश पैदा करना, सत्याग्रह के लिए जनता को तैयार करना व ब्रिटिश शासन से पूर्ण स्वराज की मांग करना। कनकापुरा से नदी आधी रात में पार करनी थी, लेकिन रात में अंधेरा इतना गहरा था कि कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। तभी गांधी जी व अन्य सत्याग्रहियों का उत्साह बढ़ाने के लिए नदी के तट पर दोनों ओर हजारों दिए जल उठे। हजारों लोग हाथों में दिए लेकर खड़े हो गए ताकि लोगों को नदी पार करने में कोई परेशानी न हो। यह कहानी आज़ादी के समय की एकता की साक्ष्य है। लोगों का एक ही उद्देश्य था, भारत को गुलामी के बंधन से मुक्त करवाना और अंग्रेज़ों को भारत से खदेड़ना। और अब आइए शुरू करते हैं पाठ की व्याख्या। इन पंक्तियों में लेखक कहता है कि रास के पास ही एक बूढ़े बरगद का पेड़ था, जिसने दांडी कूच की तैयारी का पूरा दृश्य देखा था। दांडी कूच के बारे में बताता हुआ लेखक कहता है कि दांडी कूच की तैयारी के सिलसिले में वल्लभ भाई पटेल सात मार्च को रास पहुंचे थे। वल्लभ भाई पटेल का वहां भाषण देने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन लोगों के आग्रह, आग्रह का अर्थ है प्रार्थना, विनती, लेकिन लोगों के आग्रह करने पर पटेल ने लोगों के सामने दो शब्द कहना स्वीकार कर लिया था। वल्लभ भाई पटेल ने लोगों से पूछा कि क्या वे सभी सत्याग्रह के लिए तैयार हैं। जब वल्लभ भाई पटेल भाषण दे रहे थे, उसी बीच मजिस्ट्रेट, मजिस्ट्रेट अर्थात फौजदारी अदालत का अफसर, उसने मनाही का आदेश लागू कर दिया और पटेल को गिरफ्तार कर लिया गया। कहने का तात्पर्य यह है कि मजिस्ट्रेट अर्थात फौजदारी अदालत के अफसर ने दांडी कूच करने के लिए निषेधाज्ञा, निषेधाज्ञा का अर्थ है मनाही का आदेश, उन्होंने निषेधाज्ञा लागू कर दी। अब कोई भी दांडी कूच नहीं कर सकता था, लेकिन कोई इस आदेश का पालन करने से मना करता तो उसे गिरफ्तार किया जा सकता था। वल्लभ भाई पटेल इस समय दांडी कूच का नेतृत्व कर रहे थे, इसी कारण उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। उनकी यह गिरफ्तारी स्थानीय कलेक्टर शिरडी के आदेश पर हुई थी, जिसे पटेल ने पिछले आंदोलन के समय अहमदाबाद से भगा दिया था। यहाँ लेखक कहता है कि वल्लभ भाई को पुलिस पहरे में बोरसद की अदालत में लाया गया था, जहां पर वल्लभ भाई पटेल ने अपना अपराध कबूल कर लिया था। कबूल का अर्थ है यहाँ पर स्वीकार कर लिया था। वल्लभ भाई पटेल ने अपना अपराध स्वीकार कर लिया था। जब वल्लभ भाई पटेल ने अपना अपराध स्वीकार कर लिया तब जज को यह समझ नहीं आ रहा था कि उन्हें वह कौन सी धारा के तहत और कितनी सज़ा दे। लेखक कहता है कि जज को अपना सिर्फ आठ लाइन का फैसला लिखने में डेढ़ घंटा लगा। जज के फैसले के अनुसार पटेल को पाँच सौ रुपये जुर्माने के साथ तीन महीने की जेल हुई। इसके लिए उन्हें अहमदाबाद और साबरमती जेल ले जाया गया। लेखक कहता है कि साबरमती आश्रम में गांधी को पटेल की गिरफ्तारी, उनकी सज़ा और उन्हें साबरमती जेल ले जाए जाने की सूचना दी गई। गांधी वल्लभ भाई पटेल की गिरफ्तारी से बहुत क्षुब्ध, यहाँ क्षुब्ध का अर्थ है नाराज़। गांधी जी उनकी गिरफ्तारी से बहुत ज़्यादा क्षुब्ध थे, अर्थात नाराज़ हो गए थे। पटेल की गिरफ्तारी के बाद गांधी जी ने कहा कि अब उनके दांडी कूच की तारीख बदल सकती है। जहां वे पहले अपने अभियान पर बारह मार्च को जाने वाले थे, अब उससे पहले ही रवाना हो सकते हैं। इन पंक्तियों में लेखक कहता है कि वल्लभ भाई पटेल को गिरफ्तार करके जेल ले जाया जा रहा था, तब आश्रम में एक एक आदमी यह हिसाब लगा रहा था कि पटेल को ले जाने वाली मोटर कार बोरसद से साबरमती जेल पहुंचाने में कितना समय लगाएगी। लेखक बताता है कि जेल का रास्ता आश्रम के सामने से ही होकर जाता था। आश्रमवासी पटेल को एक बार देखना चाहते थे। समय का अनुमान लगाकर गांधी जी खुद आश्रम के बाहर निकल आए और उनके पीछे पीछे सब आश्रमवासी बाहर आ गए और बाहर आकर सड़क के किनारे खड़े हो गए ताकि वे पटेल को जेल जाने से पहले एक बार देख सकें, क्योंकि लोगों का ख्याल था कि पटेल को गिरफ्तार करके ले जाने वाली मोटर आश्रम के बाहर किसी हाल में नहीं रुकेगी। लेकिन सबका सोचना गलत निकला। पटेल को जेल ले जाने वाली मोटर आश्रम के बाहर रुकी। लेखक कहता है कि ऐसा लगता है कि यह पटेल का रौब ही था कि पुलिस वालों को मोटर आश्रम के बाहर रोकनी पड़ी। गांधी और पटेल सड़क पर मिले। उन दोनों की एक संक्षिप्त मुलाकात, संक्षिप्त का अर्थ है एक छोटी सी मुलाकात हुई। पटेल ने कार में बैठते हुए आश्रमवासियों और गांधी जी से कहा, मैं चलता हूँ, अब आपकी बारी है। अर्थात अब मैं तो जा रहा हूँ, अब बाकी काम को पूरा करने की जिम्मेदारी आप सभी की है।
इन पंक्तियों में लेखक कहता है कि जब पटेल को गिरफ्तार किया गया तो उसके बदले में देश भर में एक लहर सी दौड़ गई। पटेल की गिरफ्तारी के बाद दिल्ली में मदन मोहन मालवीय ने केंद्रीय असेंबली में एक प्रस्ताव पेश किया जिसमें बिना मुकदमा चलाए पटेल को जेल भेजने के सरकारी कदम की भर्त्सना की गई। भर्त्सना अर्थात निंदा की गई, लेकिन उनका यह प्रस्ताव पारित नहीं हो सका। मदन मोहन मालवीय के इस प्रस्ताव पर कई नेताओं ने अपनी राय सदन में रखी। मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की गिरफ्तारी अपने विचारों को अभिव्यक्त अभिव्यक्ति अर्थात प्रकट करने की स्वतंत्रता के सिद्धांत पर हमला है। भारत सरकार एक ऐसी नज़ीर पेश कर रही है, नज़ीर का अर्थ है उदाहरण, एक ऐसा उदाहरण पेश कर रही है जिसके बहुत ज़्यादा गंभीर परिणाम होंगे। गंभीर का अर्थ है बहुत ज़्यादा भयानक, बहुत ज़्यादा गलत परिणाम निकलेंगे। यहाँ लेखक बताता है कि गांधी के रास पहुँचने के समय वह कानून लागू था जिसके तहत सरदार वल्लभ भाई पटेल को गिरफ्तार किया गया था। तहत का अर्थ है अनुसार, जिसके अनुसार पटेल को गिरफ्तार किया गया था। सरदार वल्लभ भाई पटेल की गिरफ्तारी के बाद सत्याग्रहियों ने अपनी ओर से हर मुश्किल को पार करने की तैयारी पूरी तरह से कर ली थी। अब्बास तैयब जी भी रास पहुंच चुके थे ताकि यदि किसी कारण से गांधी को गिरफ्तार कर लिया जाता है तो उस स्थिति में वे कूच की अगुवाई कर सकें। अगुवाई का अर्थ है नेतृत्व। अगर किसी कारण से गांधी जी की गिरफ्तारी हो जाती है तो वहाँ वे उसकी उसका नेतृत्व कर सकें, अर्थात उसकी अगुवाई कर सकें। लेखक कहता है कि बोरसद से निकलने के बाद लगभग सभी सत्याग्रही आश्वस्त थे कि अब गांधी जी को जलालपुर पहुंचने तक नहीं पकड़ा जाएगा। आश्वस्त थे अर्थात उन्हें यह विश्वास था कि गांधी जी जब तक जलालपुर पहुंचेंगे उन्हें कोई नहीं पकड़ सकता, लेकिन उनकी तैयारी में कोई कमी नहीं थी और उनकी तैयारी में कोई कमी नहीं थी। वे सोच रहे थे कि गांधी जी को किसी भी स्थिति में गिरफ्तार नहीं किया जा सकता और कूच को रोका नहीं जा सकता। लेखक कहता है कि जब गांधी जी रास पहुंचे तो वहां गांधी जी का बहुत भव्य स्वागत हुआ। भव्य का अर्थ है बहुत शानदार। उनका वहां पर बहुत शानदार स्वागत हुआ। गांधी जी के स्वागत में दरबार समुदाय के लोग इसमें सबसे आगे थे। दरबार गोपाल दास और रविशंकर महाराज भी गांधी जी के स्वागत के लिए वहां मौजूद थे। लेखक कहता है कि जब गांधी जी ने भाषण दिया तो गांधी ने अपने भाषण में दरबारों का खास तौर से उल्लेख किया। लेखक बताता है कि कुछ दरबार रास में ही रहते थे, पर उनकी मुख्य बस्ती कनकापुरा और उससे सटे गांव देवण में थी।
दरबार लोग रियासतदार होते थे। रियासतदार का अर्थ है कि किसी इलाके के मालिक होते थे। लेखक कहता है कि दरबार लोगों की साहब की तरह जिंदगी होती थी, वे साहब की तरह जिंदगी जीते थे, ऐशो आराम की जिंदगी जीते थे। एक तरह से वे लोग राजा की तरह जीते थे। दरबार सब कुछ छोड़कर रास में आकर बस गए थे। गांधी जी ने अपने भाषण में कहा कि दरबार लोगों से सभी को त्याग और हिम्मत सीखनी चाहिए। यहाँ लेखक कहता है कि अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक इक्कीस मार्च को साबरमती के तट पर होने वाली थी। जवाहरलाल नेहरू इस बैठक के होने से पहले गांधी जी से मिलना चाहते थे, इसलिए जवाहरलाल नेहरू ने गांधी जी को संदेश भिजवाया और जवाहरलाल नेहरू के संदेश के जवाब में गांधी जी ने रास में अपनी जनसभा से पहले नेहरू को एक पत्र लिखा, जिसमें गांधी जी ने लिखा कि जहां पर वे हैं वहां तक पहुंचना कठिन है। गांधी जी ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि वल्लभ भाई पटेल की गिरफ्तारी के बाद सभी को डर था कि किसी भी समय गांधी जी को भी गिरफ्तार किया जा सकता है। इसी वजह से गांधी जी जो सभी से कहीं दूर छिपे हुए थे और जब जवाहरलाल नेहरू ने उनसे मिलने के लिए संदेश भिजवाया तो गांधी जी ने उन्हें वापस संदेश भिजवाया कि यदि जवाहरलाल नेहरू गांधी जी से मिलना चाहते हैं तो उनको पूरी एक रात जाग कर काटनी पड़ेगी और अगर अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक से पहले वापस लौटना चाहते हैं तो इससे बचा भी नहीं जा सकता। अर्थात उन्हें अगर वापस समय पर लौटना है तो उन्हें पूरी रात जागना पड़ेगा, तभी वे गांधी जी से मिलकर वापस समय पर लौट सकेंगे। लेखक कहता है कि गांधी जी ने अपने पत्र में यह भी लिखा कि वे उस समय जब जवाहरलाल नेहरू जी उनसे मिलेंगे, जहां भी रह रहे होंगे, संदेशवाहक, यहाँ संदेशवाहक का अर्थ है अर्थात वह व्यक्ति जो संदेश पहुंचाने वाला है, वह संदेशवाहक जवाहरलाल नेहरू को वहां तक ले आएगा। गांधी जी ने जवाहरलाल नेहरू से यह भी कहा, इस प्रयाण की कठिनतम घड़ी में तुम मुझसे मिल रहे हो। यहाँ प्रयाण का अर्थ है यात्रा, अर्थात इस यात्रा के मुश्किल समय में, कठिनतम का अर्थ है मुश्किल समय में तुम मुझसे मिल रहे हो। क्योंकि इस समय गांधी जी सभी से छिपकर रह रहे थे, इसीलिए गांधी जी ने जवाहरलाल नेहरू को रात के समय दो बजे उनके जाने परखे, जाने परखे अर्थात विश्वास पात्र मछुआरों के साथ नाव पर बैठकर एक धारा पार करने को कहा और उन्होंने जवाहरलाल नेहरू से क्षमा भी मांगी, क्योंकि वे जवाहरलाल नेहरू को राष्ट्र के प्रमुख सेवक के रूप में देखते थे और वे इस समय इस कठिन यात्रा में जवाहरलाल नेहरू को थोड़ा सा भी विराम नहीं दे सकते थे, क्योंकि अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक उनकी कूच की यात्रा के लिए बहुत अधिक आवश्यक थी और वे किसी भी कीमत में उसे टाल नहीं सकते थे।
यहाँ लेखक कहते हैं कि वल्लभ भाई पटेल की गिरफ्तारी के कारण रास में आम लोगों के बीच सरकार के खिलाफ होने वाला रोष स्वाभाविक था। यहाँ स्वाभाविक का अर्थ है प्राकृतिक था, उनके बीच जो रोष था वह प्राकृतिक था। कहने का तात्पर्य यह है कि वल्लभ भाई पटेल की गिरफ्तारी के कारण लोगों का गुस्सा जायज़ था। लेखक कहता है कि गांधी जी की जनसभा से पहले ही गांव के सभी पुश्तैनी मुखिया, पुश्तैनी का अर्थ है पीढ़ियों से चले आ रहे मुखिया और पटेल सरकार को अपना इस्तीफा सौंप गए थे, क्योंकि वे सभी सरकार के कानून के खिलाफ काम करने वाले थे। गांधी ने दांडी कूच शुरू होने से पहले ही यह निश्चय कर लिया था कि वे उनकी यात्रा ऐसे भूभाग से ही करेंगे जो अंग्रेज़ों के आधिपत्य वाले भूभाग से ही होगी। आधिपत्य का अर्थ है अधिकार, जो अंग्रेज़ों के अधिकार में भूभाग होगा वहीं से अपनी यात्रा का आरंभ करेंगे। वे किसी राजघराने के इलाके में नहीं जाएंगे। लेकिन इस यात्रा में उन्हें थोड़ी देर के लिए बड़ौदा रियासत से गुजरना पड़ा, क्योंकि अगर वे वहां से नहीं जाते तो उनकी यात्रा करीब बीस किलोमीटर लंबी हो सकती थी और इसका असर उनकी यात्रा के कार्यक्रम पर पड़ता। लेखक बताता है कि सभी सत्याग्रही गाजे बाजे के साथ रास में दाखिल हुए। वहां गांधी जी को एक धर्मशाला में ठहराया गया, जबकि बाकी सत्याग्रही तंबुओं में ही रुके। यहाँ लेखक कहता है कि रास की जनसंख्या तीन हजार के लगभग थी, लेकिन गांधी जी की जनसभा में बीस हजार से भी लोग ज़्यादा लोग आए हुए थे। अपने भाषण में गांधी जी ने सरदार वल्लभ भाई पटेल की गिरफ्तारी का जिक्र करते हुए कहा कि सरदार वल्लभ भाई पटेल को जो सजा हुई है वह जनता की सेवा करने के पुरस्कार के रूप में उन्हें मिली है। लेखक बताता है कि गांधी ने अपने भाषण में सरकारी नौकरियों से इस्तीफे का उल्लेख भी किया और कहा कि कुछ लोग अभी भी गंदगी पर मक्खी की तरह अपनी सरकारी नौकरियों से चिपके हुए हैं। उन्हें भी अपने निजी तुच्छ स्वार्थ, तुच्छ का अर्थ है मूल्यहीन, अपने मूल्यहीन स्वार्थों को भूलकर अपनी सरकारी नौकरियों से इस्तीफा दे देना चाहिए। गांधी जी ने यह भी कहा कि सरकारी नौकरियां करने वाले लोग कब तक गांव को चूसने में अपना योगदान देते रहेंगे। सरकार ने जो लूट मचा रखी है उसकी ओर से क्या अभी तक उनकी आंख खुली नहीं है। यहाँ लेखक कहता है कि गांधी जी ने रास में भी राजद्रोह की बात पर जोर दिया और कहा कि उनकी गिरफ्तारी अच्छी बात होगी। गांधी जी सरकार को खुली चुनौती देते हुए यह भी कह रहे थे कि अब फिर बादल घिर आए हैं, या ये भी कहा जा सकता है कि अब सही मौका सामने आया है। अगर सरकार उन्हें गिरफ्तार करती है तो यह एक अच्छी बात है। उन्होंने यह भी कहा कि उन्हें तीन माह की सज़ा देते हुए सरकार को भी लज्जा, लज्जा अर्थात शर्म, शर्म आएगी।
इसलिए गांधी जी ने कहा कि राजद्रोही को तो काला पानी, देश निकाला या फांसी की सज़ा हो सकती है और उनके जैसे लोग अगर राजद्रोही होना अपना धर्म माने तो उन्हें क्या सज़ा मिलना मिलनी चाहिए। यहाँ गांधी जी लोगों को यह बताना चाह रहे हैं कि हो सकता है उन्हें तीन माह की सज़ा ना होकर काला पानी, देश निकाला या फांसी की सज़ा हो, तो उन सभी को आगे की कूच करने की पहले से ही तैयारियां करके रखनी चाहिए। लेखक यहाँ गांधी जी के दूरदर्शी सोच को उजागर कर रहा है। लेखक कहता है कि सत्याग्रही रात से शाम छः बजे चले और आठ बजे कनकापुरा पहुँचे। जब सभी लोग कनकापुरा पहुँचे तो उस समय लोग उस यात्रा से थके हुए थे और कुछ थकान इस आशंका से भी थी, आशंका अर्थात इस संदेह से भी थी कि वे सभी लोग मही नदी को कब और कैसे पार करेंगे। जैसे ही सभी लोग नदी के किनारे पहुंचे तो वहां पहुंचते ही समुद्र की ओर से आने वाली ठंडी बयार, ठंडी बयार का अर्थ है ठंडी हवा, ठंडी हवा ने सत्याग्रहियों का स्वागत किया। लेखक बताता है कि कनकापुरा में एक सौ पाँच साल की एक बूढ़ी महिला ने गांधी जी के माथे पर तिलक लगाया और कहा कि वे अंग्रेज़ों से स्वराज, स्वराज अर्थात अपना राज लेकर जल्दी वापस आएं। इस पर गांधी जी ने उस महिला से कहा कि वे अंग्रेज़ों से अपना राज्य लिए बिना नहीं लौटेंगे। लेखक कहता है कि गांधी जी की जनसभा का निश्चित किया गया समय आठ बजे का था, लेकिन कनकापुरा पहुंचने में हुई देरी के कारण उस जनसभा को एक घंटे के लिए टाल दिया गया। जब जनसभा शुरू हुई तो जनसभा के भाषण में गांधी जी ने अंग्रेज़ों द्वारा किए जा रहे कुशासन, यहाँ कुशासन का अर्थ है बुरा शासन, गलत शासन का जिक्र किया। भाषण में उन्होंने कहा कि इस तरह के राज में रंक से राजा तक सभी दुखी हैं। राजा महाराजाओं को जैसे सरकार नचाती है नाचने को तैयार हो जाते हैं। यह राक्षसी राज है, इसका संहार होना चाहिए। संहार का अर्थ है नाश, नाश होना चाहिए इसका। गांधी जी के कहने का यह तात्पर्य था कि जिस तरह से अंग्रेजी सरकार गलत शासन कर रही है उस शासन को ख़त्म कर देना चाहिए। लेखक बताता है कि यात्रा के दौरान रास्ते में रेतीली सड़कों के कारण यह प्रस्ताव किया गया कि गांधी जी थोड़ी यात्रा कार से कर लें, परंतु गांधी जी ने इस प्रस्ताव से साफ इनकार कर दिया। गांधी जी का कहना था कि यह उनके जीवन की आखिरी यात्रा है और ऐसी यात्रा में निकलने वाला वाहन का प्रयोग नहीं करता। यह पुरानी रीति है, यह पुराना रिवाज है। धर्म यात्रा में हवाई जहाज़, मोटर या बैलगाड़ी में बैठकर जाने वाले को कोई लाभ नहीं मिलता। गांधी जी के अनुसार जिस यात्रा में कष्ट सहे जाएं, लोगों के सुख दुख समझे जाएं, वही सच्ची यात्रा होती है।
यहाँ लेखक कहता है कि ब्रिटिश हुक्मरानों, यहाँ हुक्मरानों का अर्थ है अंग्रेजी शासकों, अंग्रेजी शासकों में एक वर्ग ऐसा भी था जिसे ऐसा लग रहा था कि गांधी और उनके सत्याग्रही मही नदी के किनारे ही अचानक नमक बनाकर कानून तोड़ देंगे, क्योंकि समुद्री पानी नदी के तट पर काफ़ी नमक छोड़ जाता था, जिसकी रखवाली के लिए अंग्रेजी सरकार ने सरकारी नमक चौकीदार रखे हुए थे। लेखक कहता है कि गांधी जी ने भी अंग्रेज़ों का ध्यान भटकाने के लिए यह कह दिया था कि नदी के किनारे नमक बनाया जा सकता है, परंतु गांधी को समझने वाले वरिष्ठ अधिकारी, वरिष्ठ अधिकारी का अर्थ है बड़े अधिकारी, बड़े अधिकारी इस बात को मानने वाले नहीं थे कि गांधी जी भी कोई काम अचानक और चुपके से कर सकते हैं। यह विश्वास होने के बावजूद भी कि गांधी जी कोई काम अचानक और चुपके से नहीं करेंगे, अंग्रेजी अधिकारियों ने नदी के तट से सारे नमक भंडार हटा दिए और उन्हें नष्ट करवा दिया, ताकि इसका खतरा ही ना रहे कि गांधी जी नदी के किनारे ही नमक बनाकर कानून को तोड़ देंगे। यहाँ लेखक कहता है कि जो नियम बनाए गए थे उन नियमों के अनुसार उस दिन की यात्रा कनकापुरा में गांधी जी के भाषण के बाद समाप्त हो जानी चाहिए थी, लेकिन इसमें परिवर्तन कर दिया गया था। यह तय किया गया कि नदी को आधी रात के समय जब नदी में समुद्र का पानी चढ़ जाता है उस समय नदी को पार किया जाएगा, ताकि लोगों को कीचड़ और दलदल में कम से कम चलना पड़े। दिन के समय नदी में पानी कम होने के कारण कीचड़ और दलदल ज़्यादा होता था, जिस कारण उसे पार करने में कठिनाई का सामना करना पड़ सकता था। इसी वजह से रात में नदी को पार करने का निर्णय लिया गया। लेखक कहता है कि रात साढ़े दस बजे भोजन करने के बाद सत्याग्रही नदी की ओर चल पड़े। अंधेरी रात में गांधी जी को करीब चार किलोमीटर दलदली ज़मीन पर चलना पड़ा था। कुछ लोगों ने गांधी जी को कंधे पर उठाने की सलाह दी, पर उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा कि यह धर्म यात्रा है, वे इसे चलकर ही पूरी करेंगे। तट पर पहुंचकर गांधी जी ने पैर धोए और एक झोपड़ी में आधी रात का इंतजार करते हुए आराम करने लगे। इन पंक्तियों में लेखक कहता है कि मही नदी के तट पर उस भयानक अंधेरी रात में भी मेला जैसा लगा हुआ था। वहां पर उपस्थित लोगों ने कई भजन मंडलियां बना दी थीं। रास में दांडिया बहुत अधिक प्रसिद्ध है। दांडिया एक प्रकार का नृत्य है और दांडिया में रास के दरबार निपुण अर्थात कुशल थे। यहाँ निपुण का अर्थ है कुशल थे। दरबार लोग जो हैं वे दांडिया रास में निपुण थे। उनके गीत के बोल कुछ इस प्रकार थे। देखो गांधी का दांडिया रास, देखो वल्लभ का दांडिया रास, दांडिया रास सरकार का नास, देखो विट्ठल का दांडिया रास, देखो भगवान का दांडिया रास।
यहाँ लेखक कहता है कि गांधी जी को नदी पार कराने की जिम्मेदारी रघुनाथ काका को सौंपी गई थी। उन्होंने गांधी जी को नदी पार कराने के लिए एक नई नाव खरीदी और उसे लेकर कनकापुरा पहुंच गए। बदलपुर के रघुनाथ काका को सत्याग्रहियों ने निषाद राज कहना शुरू कर दिया था, क्योंकि जिस प्रकार श्री राम को नदी पार करवाने की जिम्मेदारी निषाद राज की थी, उसी प्रकार बदलपुर के रघुनाथ काका को गांधी जी को नदी पार करवाने की जिम्मेदारी मिली थी। लेखक बताता है कि उनके पास बदलपुर में काफ़ी ज़मीन थी और उनकी बहुत सी नावें भी चलती थीं। रात के समय जब समुद्र का पानी चढ़ना शुरू हुआ तब तक अंधेरा इतना घना हो गया था कि छोटे मोटे दिए उसे भेद नहीं पा रहे थे, अर्थात दियों की रोशनी उस रात के अंधकार को मिटा पाने के लिए काफ़ी नहीं थी। थोड़ी ही देर में कई हजार लोग नदी तट पर पहुंच गए। उन सब के हाथों में दिए थे। इसी तरह का नज़ारा नदी के दूसरी ओर भी था। नज़ारा अर्थात दृश्य, इसी प्रकार का दृश्य नदी के दूसरी ओर भी था। दूसरी ओर भी पूरा गांव और आसपास से आए लोग दिए की रोशनी लिए गांधी जी और उनके सत्याग्रहियों का इंतज़ार कर रहे थे। यहाँ लेखक कहता है कि रात के लगभग बारह बजे महिसागर नदी का किनारा पानी से भर गया। समुद्र का पानी चढ़ आया था। पानी चढ़ने की खबर सुनकर गांधी जी झोपड़ी से बाहर निकले और घुटनों तक पानी में चलकर नाव तक पहुंचे। लेखक बताता है कि गांधी जी के वहां से चलते ही महात्मा गांधी की जय, सरदार पटेल की जय और जवाहरलाल नेहरू की जय के नारे सुनाई देने लगे और उन्हीं नारों के बीच नाव रवाना हुई जिसे रघुनाथ काका चला रहे थे। कुछ ही देर में नारों की आवाज़ नदी के दूसरी तट से भी आने लगी। लेखक कहता है कि उन आवाज़ों को सुनकर ऐसा लग रहा था जैसे वह नदी का किनारा नहीं बल्कि पहाड़ की घाटी हो, जहां प्रतिध्वनि सुनाई देती है। प्रतिध्वनि अर्थात जहां जब कोई शब्द जोर से पुकारा जाता है तो उस शब्द के उत्पन्न होने से उसके उपरांत उसी से उत्पन्न ध्वनि सुनाई देती है। यहाँ लेखक ने ऐसा इसलिए कहा है क्योंकि नदी के दूसरी ओर जमा हुए लोग भी उसी तरह से महात्मा गांधी की जय, सरदार पटेल की जय और जवाहरलाल नेहरू की जय के नारे लगा रहे थे। लेखक बताता है कि महिसागर नदी के दूसरे तट पर भी स्थिति कोई अलग नहीं थी। वहाँ पर भी उसी तरह का कीचड़ और दलदली ज़मीन थी जैसी नदी के इस ओर के तट पर थी। लेखक कहता है कि मुमकिन है यह पूरी यात्रा का सबसे कठिन हिस्सा था। डेढ़ किलोमीटर तक पानी और कीचड़ में चलकर गांधी जी रात एक बजे के लगभग नदी के उस पार पहुंचे और वहां पहुंचते ही सीधे आराम करने चले गए। गांव के बाहर नदी के तट पर ही उनके लिए लोगों ने झोपड़ी पहले से ही तैयार कर दी थी।
गांधी जी के पार उतरने के बाद भी तट पर दिए लेकर लोग खड़े रहे। अभी सत्याग्रहियों को भी उस पार जाना था। शायद उन्हें पता था कि रात में कुछ और लोग आएंगे जिन्हें नदी पार करानी होगी। उन लोगों को पता था कि उनके सत्याग्रह में अभी और भी लोग जुड़ने वाले हैं। उन लोगों को भी नदी पार करवाना ज़रूरी था ताकि उन्हें भी सही रास्ते का पता चले और उनके सत्याग्रह में लोगों की संख्या बढ़े, ताकि अंग्रेज सरकार उनके कूच को दबा ना सके और वे नमक बनाकर कानून को तोड़ सकें। मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मधु कलश चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।